अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों। आज हम बनाएँगे यूपी बिहार के फेमस दल भरी बिना दाल के हम बनाएँगे और ये बहुत टेस्टी, बहुत कम समय में बनता है। तो ज़रूर दोस्तों पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, चावल को मैं दो घंटा भिगा के रख दी थी। चावल को मैं अच्छे से सुखा ली हूँ। चावल में हल्का हल्का नमी है, पानी बिल्कुल भी नहीं है। देखिए इस तरह हमें फरफर चाहिए चावल, ताकि ये आसानी से पिस जाए। अगर हाथ से मसलेंगे ना तो ये बारीक हो जाएगा। इतना हमें चावल में नमी चाहिए। और दाल यहाँ पे ले ली हूँ। तो दाल दोस्तों इसे मैं चार घंटा भिगा के रख दी थी। देखिए दाल अच्छे से फूल गया है। मसाले में मैं यहाँ पे पाँच से छः मैं हरे मिर्च ले ली हूँ, दस से बारह लहसुन का कलिया ले ली हूँ, छिलटा निकाली हूँ, दस से बारह काली मिर्च, आधा चम्मच जीरा है, तीन चुटकी हींग है, तीन चुटकी हल्दी पाउडर है। और यहाँ पे दोस्तों मैं सौंफ का पत्ता ले ली हूँ, इसका टेस्ट बहुत अच्छा रहता है दल भरी में। तो इन सभी चीज़ को मैं साइड में रख देती हूँ। चावल को दोस्तों मैं बार बार दिखा रही हूँ, ये देखिए चावल में पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, सिर्फ हल्का सा नमी रहना चाहिए ताकि ये अच्छे से पिस जाए। तो यहाँ पे दोस्तों मैं मिक्सी जार में पीसूँगी। ये चावल दोस्तों आधा किलो है तो इसे हम दो बार पीसेंगे। तो आधा चावल को मैं रख ली हूँ मिक्सी जार में और इसे हम बारीक पीस लेते हैं। दोस्तों नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है, प्लीज़ दोस्तों लाइक कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करके दोस्तों ज़रूर बताइएगा। तो देखिए सभी चावल को मैं बारीक पीस ली हूँ। ये देखिए बहुत आसानी से मिक्सी जार में पीस जाता है। अब इसी मिक्सी जार में हम दाल भी पीस लेते हैं। तो सभी मसाले को हम मिक्सी जार में डाल देते हैं। और यहाँ पे ये पाव किलो दाल है। और दाल दोस्तों मैं चना दाल ले ली हूँ। बेंगलोर में मटर दाल जल्दी मिलता ही नहीं है। तो सभी दाल को मिक्सी जार में डाल दी हूँ। चार चम्मच इसमें मैं पानी डाल दी हूँ। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, इसे हम बारीक पीस लेते हैं। तो देखिए सभी दाल को मैं बारीक पीस ली हूँ। मिक्सी बाउल में इसे हम दाल को निकाल लेते हैं। तो सभी दाल को दोस्तों मैं निकाल ली हूँ, ये देखिए। तो अब हम दाल में स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। इसी टाइम बारीक कटा हुआ सौंफ का पत्ता डाल देते हैं। सौंफ के पत्ते से बहुत अच्छा टेस्ट आता है दाल भरी में। अब इसे हम मिक्स कर देते हैं। तो चम्मच से नहीं मिक्स हो रहा था तो इसे हम हाथ से अच्छे से मिक्स कर देते हैं ताकि नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। अब यहाँ पे मैं गैस को कर दी हूँ चालू, रख दी हूँ कढ़ाई गर्म होने के लिए। गरम कढ़ाई में हम पिसे हुए चावल डाल देते हैं। पिसे हुए दोस्तों चावल का आटा डाल देते हैं। जो हम चावल पीसे थे ना, वही आटा हम कढ़ाई में डाल देते हैं। अब इसे दोस्तों हम भूनेंगे स्लो आंच पे। तो देखिए दोस्तों इसका कलर नहीं चेंज करना है। मैं इस तरह चम्मच टेढ़ा कर रही हूँ तो आटा नहीं गिर रहा है। जब ये अच्छे से भुन जाएगा ना तो बहुत फरफर हो जाएगा।
तो ये देखिए दो मिनट हो गया है स्लो आंच पे भूनते हुए, इसका कलर भी नहीं चेंज हुआ है। और ये देखिए पहले आटा दोस्तों एकजुट रहता था। तो देखिए चावल का आटा अच्छे से भुन गया है, फरफर हो गया है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। आटे को दोस्तों मैं दूसरे प्लेट में निकाल ली हूँ। यहाँ पे मैं पानी उबलने के लिए रख दी हूँ। इसी गिलास से डेढ़ गिलास में पानी डाल दी हूँ, हल्का सा नमक डाल दी हूँ। नमक टेस्ट के हिसाब से नहीं डालना, बिल्कुल हल्का सा डालना है। एक चम्मच रिफाइंड तेल डालना है, पानी को अच्छे से उबाल लेना है। तो देखिए पानी अच्छे से उबल गया है, तो इसे मैं साइड में रख देती हूँ। अब हम एक लीटर पानी और दूसरे बर्तन में रख देते हैं। ऊपर से हम छन्नी रख देते हैं। छन्नी में दोस्तों मैं अच्छे से तेल घस दी हूँ। ऊपर से ढक्कन लगा देते हैं ताकि भाप ना निकले, अच्छे से पानी उबल जाए। अब ये देखिए जो तेल और नमक डाल के पानी उबाली थी ना, वही पानी हम थोड़ा थोड़ा आटे में डालेंगे। ध्यान से करिएगा दोस्तों, पानी बहुत ज़्यादा गर्म है। तो देखिए ये हल्का सा कुछ ठंडा हो गया है, तो इसे हम हाथ से आटे को गूँथ लेते हैं। थोड़ा नरम गरम ही दोस्तों आटे को गूँथना है। ये देखिए आटे को दोस्तों मैं गूँथ ली हूँ, बहुत अच्छा सॉफ्ट और नरम आटा लगता है। ये देखिए बहुत सॉफ्ट आटा है ये। तो अब हम दल भरी बनाने का तैयारी कर लेते हैं। हाथ में थोड़ा सा तेल घस लेते हैं और जब हम पूड़ी बनाते हैं ना, आटे का पूड़ी, वही साइज़ का हम लोई ले लेते हैं और इस तरह हम दोनों हाथ से प्रेस कर देते हैं ताकि ये पूड़ी के आकार में बन जाए। तो देखिए दोस्तों इसे मैं अच्छे से ठोक दी हूँ तो ये पूड़ी के आकार में बन गया है। और देखिए आटा कितना अच्छा सॉफ्ट है, बिल्कुल भी साइड से फटा हुआ नहीं है। अब हम जो दाल में सभी मसाला मिक्स करके रखी थी ना दाल पीस के, वही दाल हम एक चम्मच डाल देते हैं और इस तरह हाथ से हम प्रेस कर देते हैं। तो देखिए पहली दल भरी दोस्तों बनकर हो गया है तैयार। तो हम अब आपको दूसरी भी दल भरी बनाकर दिखा देते हैं। एक बार हाथ में तेल लगाएंगे ना तो ये तीन से चार दल भरी आराम से बन जाती है। तो देखिए इसे भी पूड़ी को मैं बना ली हूँ। एक चम्मच हम दाल डाल देते हैं, इस तरह हम इसे प्रेस कर देते हैं। इसे दोस्तों हमारे यूपी बिहार में दलभरी बोलते हैं, फारा बोलते हैं, आप क्या बोलते हैं मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। छः दलभरी को दोस्तों मैं बना ली हूँ। इधर देखिए पानी में अच्छे से उबाल आ गया, भाप भी अच्छे से हो गया है। अब हम एक एक करके दल भरी को रख देते हैं। दोस्तों आज बहुत ज़्यादा है तो हम स्लो कर लेते हैं और दल भरी को हम रख देते हैं, उसके बाद में आँच को हम फुल कर देते हैं। तो देखिए छः दल भरी मैं बनाई थी तो छः दल भरी को मैं रख दी हूँ और इसे हम ढक देते हैं ताकि अच्छे से पक जाए। दोस्तों इसे इतना अच्छे से ढकना है ताकि भाप ना निकले, तो ये बहुत जल्दी भाप में पक जाता है। तो देखिए दो मिनट हो गया है, अच्छे से पक गया है। तो इसी तरह मैं दूसरा भी बना के रख ली थी, तो इसे भी हम दल भरी को डाल देते हैं। एक दल भरी जो दोस्तों हो जाए तभी दूसरा दल भरी डालना है। तो इसी तरह मैं सभी दल भरी को पका लेती हूँ भाप में। तो देखिए दल भरी को मैं रख दी हूँ, तो इसे मैं ढक्कन को लगा देती हूँ। इसे हम चार मिनट के लिए फुल आंच पे छोड़ देते हैं भाप में पकने के लिए।
तो देखिए दोस्तों, ये चार मिनट हो गया है तो इसे मैं उतार देती हूँ, गैस को मैं बंद कर दी हूँ। और यहाँ पे दोस्तों देखिए, मैं सिल्वर के बर्तन में खटाई डाल दी थी, बिल्कुल भी काला नहीं पड़ा है। दोस्तों, बहुत से घर में ज़्यादा स्टील का बर्तन रहता है या फिर स्टील का बर्तन नहीं रहता, ज़्यादा सिल्वर का ही बर्तन रहता है। तो अगर स्टील के बर्तन में हम पानी उबालते हैं तो काला नहीं पड़ता है तो सिल्वर के बर्तन में उबालते हैं तो वो काला पड़ जाता है तो अच्छा नहीं लगता है। अगर पानी उबाल रहे हैं तो खटाई डाल दीजिएगा, बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा। पानी को उतार के मैं साइड में रख दी हूँ। और देखिए दल भरी अभी बहुत ज़्यादा गर्म है तो हल्का ठंडा कर लेते हैं। तो देखिए हल्का ये ठंडा हो गया है तो सभी दल भरी को निकाल लेते हैं। और हाँ दोस्तों, इसे आप बिना चटनी के खाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है। तो देखिए दोस्तों, सभी दल भरी को मैं निकाल लिए हूँ। मैं अलग तरीके से बनाई हूँ, मटर दाल में नहीं बनाई हूँ, चना दाल में ये बहुत टेस्टी लगता है। और देखिए कितना अच्छे से अंदर तक के भरा हुआ है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय दोस्तों।